हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का XPclasses में। मेरा नाम है मुकुंद। कक्षा 12 गणित के अंतर्गत हम लोग अध्याय 8 की तैयारी कर रहे थे। अध्याय 8 समाकलन के अनुप्रयोग, chapter number 8 application of integrals. इसके अंतर्गत हम लोग एक्सरसाइज 8.1 एंड 8.2 कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें आपका कॉन्सेप्ट, एग्जाम्पल, एक्सरसाइज सब कुछ हो चुका है। यदि आपने पुराने वीडियो नहीं देखे या फिर पुराने जो चैप्टर हो चुके हैं उनकी तैयारी नहीं की है तो कक्षा 12 गणित की प्लेलिस्ट को एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, वहां पर आपको पुराना कोर्स मिल जाएगा। साथ ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की एक सीरीज भी मिल जाएगी जिसे आप देख सकते हैं, क्योंकि वो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकती है अगर आप उस सीरीज को देखते हैं, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की एक सीरीज दी हुई है, उसको जरूर चेकआउट कीजिएगा। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो में अगर आपको मौज आ जाए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑल सिलेक्ट जरूर कर लीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो आपके लिए आता है, जो भी नया वीडियो लेक्चर आपके लिए प्रोवाइड किया जाता है, उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत के तुरंत मिल जाए और आपसे कोई भी क्लास मिस ना हो, इस बात को ध्यान रखिएगा। इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत हम लोग विविध उदाहरण को देखने वाले हैं और एक बात मैं जरूर ये कहना चाहूँगा कि विविध उदाहरण और विविध प्रश्नावली, इन दोनों पर ही बहुत ही ज़्यादा गौर किया करिए, क्योंकि ये दोनों ही चीज़ें आपके बोर्ड एग्जाम में आती हैं। विविध उदाहरण और विविध प्रश्नावली से सवाल बनते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा, तो इनको बिल्कुल भी मिस मत किया करिए। तो इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत हम लोग एक्सरसाइज विविध Miscellaneous उदाहरण को देखने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं, यदि आप लाइव क्लासेस से पढ़ना चाहते हैं, लाइव क्लासेस एंजॉय करना चाहते हैं, तो आप हमारी एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर प्ले स्टोर में सर्च कीजिए XPclasses, वहाँ से भी आप हमारी एप्लीकेशन को देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा कम फीस है और बहुत ही कम फीस में आपको कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। साथ ही एप्लीकेशन के साथ आपको फ्री पीडीएफ नोट सॉल्यूशन और एक डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप भी प्रोवाइड किया जाएगा, ताकि आप अपने डाउट वहां पर रख कर पूछ सकते हैं और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए शुरुआत करेंगे इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत विविध उदाहरण की। विविध उदाहरण की बात करते हैं और आपको ये कह रहा है कि उदाहरण नंबर 11 में परवलय वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स और उसके नाभिलंब से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो नाभि जो परवलय में नाभिलंब होता है वो x बराबर ए पर रहता है, ठीक है। जो इसका नाभिलंब रहेगा वो x बराबर ए एक रेखा रहेगी, क्लियर बात है। और यहाँ पर अगर हम एक आइडिया लेके चलें, x बराबर ए की एक रेखा खींचने की बात करूँ मैं आपसे, तो x बराबर ए एक ऐसी रेखा होगी जो y अक्ष के समांतर खींची जाएगी, सिंपल बात है। किसके समांतर? Y अक्ष के समांतर आप रेखा खींचेंगे, ठीक है ना।
तो वाई अक्ष के समांतर आपको रेखा खींचनी और कहीं पर आपने इस तरीके से एक रेखा ड्रॉ कर ली। ये हो गई आपकी x बराबर ए पर नाभिलंब जीवा की लंबाई, ठीक है। सो ये वाला जो सिंपल पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है मूल बिंदु, है ना, आपको पता है। ये वाला पॉइंट हो जाएगा ए जीरो, क्योंकि ये जो रेखा है वो नाभिलंब है x बराबर a के लिए, और ये जो परवलय है ये हो गया आपका वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स के लिए, है ना। और आपको क्षेत्रफल निकालना है तो ये पूरा क्षेत्रफल निकालना है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ये पूरा आपको क्षेत्रफल निकाल के दिखाना है, ये वाला क्षेत्रफल, समझ गए बात, ये इतना पूरा क्षेत्रफल निकालना है। अब ये पूरा आपको जब क्षेत्रफल निकालना है तो कुछ नहीं, आप एक हिस्सा निकाल लीजिए ऊपर वाले हिस्से का क्षेत्रफल, ठीक है, ये वाले क्षेत्र का क्षेत्रफल हम निकाल लेते हैं, इतने क्षेत्र का क्षेत्रफल, ठीक है, ये क्षेत्र का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं और दो का गुणा कर देंगे तो सिंपली चीज़ें आ जाएंगी, है ना। तो बस निकाल लेते हैं। परवलय क्या है, परवलय, परवलय वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स में नाभिलंब जीवा, नाभिलंब जीवा का समीकरण, का समीकरण x बराबर a है, ठीक है, नाभिलंब जीवा का समीकरण x बराबर a कहलाएगा। और अभीष्ट क्षेत्रफल, अभीष्ट क्षेत्रफल, तो भाई ये अभीष्ट क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, लिमिट जो जाएगी आपकी इस वाले पॉइंट पर x का मान जीरो है और इस वाले पॉइंट पर आप x का मान a ले रहे हैं, तो लिमिट जो जाएगी वो हो जाएगी जीरो से a, और परवलय का आपको y निकालना है, सो इतना आएगा two under root of a x and d x, ठीक है। तो ये हो जाएगा सिंपली। और अभी क्षेत्रफल है, चूंकि दोनों आपको ऊपर नीचे का हिस्सा निकालना है तो दो का गुणा रखेंगे, ध्यान रखना, पूरे क्षेत्रफल का आपको डबल करना है, ठीक है। सो यहाँ से हल करेंगे तो ये दो और टू अंडर रूट ए बाहर निकल आएगा, इंटू में टू अंडर रूट ए बाहर निकल आएगा और अंदर बचेगा जीरो से a under root x into d x. तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं तो ये हो जाएगा four under root a, under root x का समाकलन एक्स की पावर तीन बटे दो बटे तीन बटे दो, लिमिट जाएगी जीरो से ए के लिए, ओके। तो यहाँ पर हो जाएगा फोर अंडर रूट ए गुणा करेंगे दो बटे तीन का, अपर लिमिट रखना है ए की पावर तीन बटे दो माइनस लोअर लिमिट रखना है जीरो की पावर तीन बटे दो, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा आठ अंडर रूट ए बटे तीन इंटू का ए की पावर तीन बटे दो। अब इस ए की पावर तीन बटे दो को आप कैसे लिखने वाले हैं ये समझिए।
Eight under root two upon three into a की पावर थ्री, ये हो जाए, इसको ऐसे ले लीजिए ए की पावर थ्री और अंडर रूट करके, है ना। तो यहाँ से इसको हम कैसे निकाल सकते हैं, a under root two upon three into, इसको लिख सकते हैं आप a square into a and root में। तो यहाँ पर दो नहीं चल रहा था भाई, अंडर रूट ए था, है ना, अंडर रूट ए था, ठीक है, अभी सही है। तो यहाँ से हम कह रहे हैं under root eight under root a into का ए स्क्वायर बाहर निकलेगा तो ए हो जाएगा और ये बचेगा अंडर रूट ए अपॉन का थ्री। तो under root a under root a हो जाएगा ए और ए इंटू ए हो जाएगा ए स्क्वायर, ये under root a under root a आएगा और ए के साथ गुणा करेंगे तो हो जाएगा ए स्क्वायर। तो यहाँ पर आपको फॉर्मूला इस सबको हल करने के बाद मिल रहा है eight a square upon three वर्ग इकाई, ठीक है, वर्ग इकाई। तो ये कुल मिलाकर आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात करते हैं और उदाहरण नंबर बारह आपको दे रहा है कि रेखा y बराबर three x plus two x अक्ष एवं कोटियों x बराबर माइनस एक एवं x बराबर एक से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर समझ लेते हैं। सबसे पहली बात रेखा की बात कर लेते हैं, y बराबर थ्री एक्स प्लस टू। ठीक है, तो इसमें हम बिंदु निकालेंगे, रेखा थ्री एक्स प्लस टू में बिंदु। ठीक है, अब कैसे निकालने, पहले एक बार हम x बराबर जीरो रखेंगे फिर y बराबर जीरो रखेंगे, सिंपल। ठीक है, तो इसमें अगर हम बिंदु निकालते हैं तो x बराबर अगर आपने जीरो रखा तो y कितना निकलना है, टू निकलना है, बिल्कुल देख पाएंगे आप y का मान कितना निकल आएगा, टू निकल आएगा ना, क्योंकि यहाँ थ्री एक्स जीरो हो जाएगा। और अगर आपने और अगर आपने y का मान रखा, अगर आपने y का मान जीरो रखा तो देखो y का मान जीरो रखने पर यहाँ से हम x का मान निकालने के लिए दो को पक्षांतर करेंगे फिर तीन को पक्षांतर करेंगे, तो ये निकल के आएगा x का मान माइनस का दो बटे तीन। ठीक है, ये माइनस का दो बटे तीन निकल के आएगा। और x बराबर माइनस एक एवं x बराबर एक y अक्ष के समांतर रेखा खींची जाएगी। x बराबर माइनस एक, ठीक है, x अक्ष की निगेटिव दिशा में रेखा खींची जाएगी। तो मैं एक आपको आइडिया दूं कि जो चित्र जाएगा वो किस प्रकार से आएगा। ठीक है, और चूंकि उदाहरण तो आप उदाहरण में भी देख पा रहे होंगे कि माइनस दो तीन जो होगा वो लगभग माइनस एक से छोटा ही होगा। ठीक है, तो हमने यहाँ पर ले लिया, मान लो इस वाले पॉइंट पर ले लिया ये वाला पॉइंट। ठीक है, और जीरो दो, जीरो दो आप एक आइडिया लेके यहाँ पर ले सकते हैं और इसको मिला दिया हमने लगभग इस तरीके से। ठीक है, अब एक रेखा आपको डालनी है x बराबर माइनस एक के लिए, तो हम एक x बराबर माइनस एक के लिए ये इस तरीके से रेखा डाल देते हैं, और एक रेखा डालनी है आपको x बराबर वन के लिए, तो आपने एक रेखा x बराबर वन के लिए डाल दी इस तरीके से। और आपको बेसिकली ये वाला जो क्षेत्रफल आप देख पा रहे हैं, ये क्षेत्रफल आपको निकाल के दिखाना है। ठीक है, ये आपको एक क्षेत्रफल निकाल के दिखाना है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि अगर कोई क्षेत्र निगेटिव दिशा में है, ठीक है, ये x की और ये निगेटिव दिशा में हो रहा, नीचे की तरफ हो रहा, तो ये वाला जो क्षेत्रफल है निगेटिव दिशा में हो रहा, तो इस वाले के लिए आप मोड लेके हुए चलेंगे कि क्या लेके हुए चलते हैं, मोड, मोड लेते हुए चलेंगे, समझना बात को।
मॉड लेते हुए चलेंगे। तो मेरे हिसाब से क्या प्रॉपर चित्र बनाने की ज़रूरत है? नहीं है, आ, इसी में समझ लेते हैं, इसी में एक आइडिया ले लेते हैं। यहाँ पर हम बिंदु ले रहे हैं माइनस का दो थ्री एंड जीरो, यहाँ पर आपने ले लिया था जीरो टू, ये जो रेखा थी ये थी x बराबर वन, और ये वाली जो रेखा थी ये आपको पता है ये x बराबर माइनस एक ले रहे थे, तो x बराबर माइनस एक के हिसाब से यहाँ पर जो होगा वो होगा माइनस एक जीरो, यहाँ पर जो बिंदु होगा वो होगा वन जीरो, यहाँ पर जो बिंदु आप ले रहे हैं जीरो जीरो। तो ये जीरो जीरो लेने की कोई आवश्यकता नहीं, बहुत सारे बिंदु आपको दिखने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं कि लिमिट कहाँ से कहाँ तक आएगी। तो देखो भैया एक्स अक्ष के सापेक्ष लेना, तो यहाँ पर जो आपको लेना है यहाँ पर एक्स माइनस एक इस, इस वाले लिमिट पे लेंगे, और इस जगह पर आप x बराबर माइनस का दो बटे तीन लेने वाले हैं ना, माइनस का दो बटे तीन है। तो इस रेखा पर आपको ये लिमिट मिल गई, तो यहाँ पर x अक्ष के लिए बात कर लेंगे, और रेखा आपकी यही जाएगी। देखो नीचे वाला जो सिस्टम है ना, ये वाला सिस्टम, ये ये रेखा तो आपकी एक ही है थ्री एक्स प्लस टू। अब ये बात हो गई लिमिट की, समझिएगा बात मेरी, ये बात, ये सिस्टम आपको लिमिट के हिसाब से हो गया। अब अगली अगर हम लिमिट की बात कर लें, आगे अगर हम लिमिट की बात करें तो लिमिट, अगले की लिमिट के लिए क्या सोचने वाले हैं आप कि ये सिस्टम यहाँ से देन यहाँ तक के लिए ये एक्स बराबर दो बटे तीन तो हम रखेंगे ही, ये लिमिट, ठीक है। देन यहाँ पर x का मान आपको वन रखना है। तो लिमिट कहाँ से कहाँ तक जाएगी, देखिए लिमिट जो जानी है वो माइनस वन से माइनस का दो बटे तीन तक के लिए जानी है, और माइनस दो बटे तीन से एक के लिए जाएगी, इस तरीके से लिमिट। और इस सिस्टम में हम मॉड लेने वाले हैं, और ऊपर वाले सिस्टम में हम मॉड लेने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ऊपर है तो पॉजिटिव है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि माइनस एक से माइनस दो बटे तीन के लिए जो ये सिस्टम आप, ये रेखा तो ये दोनों के लिए एक ही जाएगी, माइनस एक से माइनस दो बटे तीन के लिए आप मॉड लेंगे, ठीक है, लिमिट के लिए। और फिर हम अगली लेना है माइनस दो बटे तीन से वन की लिमिट, ठीक है। और दोनों ही सिस्टम में y की वैल्यू आपको इतनी रख के दिखानी है। तो यहाँ से आप कह देंगे अभीष्ट क्षेत्रफल, और मैंने आपको लिमिट समझाई दी थी, इस वाली जगह पर आप x का मान लेंगे माइनस एक, यानी यहाँ पर आप वैल्यू लेने वाले हैं माइनस का दो बटे तीन, और इस जगह पर हम पॉइंट ले लेंगे x बराबर माइनस का दो बटे तीन, और इस जगह पर x बराबर वन लेना। तो लिमिट कहाँ से, माइनस एक से माइनस दो बटे तीन के लिए एंड माइनस दो बटे तीन से x बराबर वन के लिए, इतनी इस तरीके से लिमिट जानी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कह लिया अभीष्ट क्षेत्रफल, अभीष्ट क्षेत्रफल। और जिस तरीके से मैं लिमिट को दिखाता हूँ वो सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए दिखाता हूँ, ठीक है। आपको तो सम, समझना है, ज़रूरी नहीं कि जिस तरीके से मैं लिमिट के लिए इस तरीके से तीर वगैरह बना देता हूँ तो वो भी आपको बनाना नहीं, ठीक है। आप तो सिर्फ समझते चलिए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। सो तो आप लिमिट ले रहे हैं माइनस एक से माइनस का दो बटे तीन वाई इंटू डी एक्स, और ये अपॉन ये जो है नीचे वाला सिस्टम इसको मॉड में लेना है, प्लस एंड लेना है माइनस का दो बटे तीन से वन और वाई डी एक्स, ठीक है। सो वैल्यू पुट करेंगे तो मॉड के अंदर ये रहेगा माइनस का वन से माइनस का दो बटे तीन, वाई की वैल्यू रखनी है three x plus two, three x plus two into का डी एक्स मॉड में, प्लस यहाँ पर माइनस का दो बटे तीन से वन लेना है और y की value three x plus two into का डी एक्स, ठीक है। तो यहाँ से कितना मिल जाएगा ये, ये तो हो जाएगा भाई three x square upon two plus का टू एक्स और लिमिट है माइनस वन से माइनस का दो बटे तीन, ये मॉड के अंदर रहना है, प्लस यहाँ पर मिलेगा three x square upon two plus का टू एक्स और ये लिमिट रहना है माइनस का दो बटे तीन से वन, ठीक है, इतना। सो यहाँ पर अपर लिमिट रखेंगे सबसे पहले, तो ये हो रहा है तीन बटे दो, अपर लिमिट दो बटे तीन रखने पर ये मिल जाएगा हमें चार बटे नौ प्लस का टू एंड ये आएगा माइनस का दो बटे तीन, इतना सिस्टम। देन माइनस लगा के लोअर लिमिट रखेंगे, सो ये तीन बटे दो माइनस एक का वर्ग जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास एक, ठीक है, माइनस एक का वर्ग एक ले लेंगे, प्लस टू एंड माइनस एक, ये सिस्टम आएगा और ये मॉड में रहना है, मॉड में प्लस यहाँ पर हम बात करें तो तीन बटे दो अपर लिमिट एक का वर्ग रखेंगे तो एक आएगा प्लस टू इंटू वन, ठीक है। देन लोअर लिमिट रखना है माइनस का दो बटे तीन, सो यहाँ पर बात करते हैं माइनस एंड लोअर लिमिट रखना है आपको, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से ले लेते हैं, इस तरीके से, ठीक है। और ये सिस्टम हो गया। माइनस लोअर लिमिट की बात अगर तो तीन बटे दो एंड माइनस दो बटे तीन का वर्ग ले रहे हैं, प्लस टू एंड माइनस का दो बटे तीन ले रहे हैं, क्लियर बात है इतना, ठीक है। तो यहाँ से हमें कितना मिल जाएगा, अगर हम बात करें तो तीन से तीन से नौ कट जाएगा, दो से चार कट जाएगा, तो यहाँ पर मिल जाएगा दो बटे तीन माइनस का four upon three, then minus यहाँ पर हो जाएगा थ्री अपॉन टू माइनस का टू, ये सिस्टम आ गया। और ये सिस्टम जो था वो मॉड में था, ठीक है, इस बात को ध्यान रख के चलना है। ये सिस्टम जो था अपने पास, ये सिस्टम अपने पास मॉड में चल रहा था, प्लस यहाँ पर ले रहे हैं तीन बटे दो प्लस दो, देन माइनस का यहाँ अगर हम बात करें तो ये वर्ग कितना हो रहा था, चार बटे नौ आएगा यहाँ पर भी वर्ग, ठीक है। तो यहाँ पर हम चार बटे नौ डायरेक्ट वर्ग कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चार बटे नौ ले लेना है, चार बटे नौ। अब ये काटेंगे तो ये दो से कटेगा और तीन से कटेगा, ठीक है। सो दो से ये कट जाएगा, यहाँ पर सब ठीक चल रहा था ना, हाँ ठीक है। सो टू अपॉन थ्री हो जाएगा ये, यहाँ पर टू अपॉन थ्री मिल जाएगा एंड प्लस प्लस यहाँ पर हम ले रहे हैं कितना, माइनस आ जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि चिन्ह तो रहेगा माइनस का, और दो दूनी चार बटे तीन, ठीक है इतना, ओके। सो यहाँ से कितना हो रहा है, ये हो रहा है दो बटे तीन माइनस का चार बटे तीन माइनस का तीन बटे दो प्लस का दो मॉड में प्लस यहाँ पर सिस्टम है तीन बटे दो प्लस दो माइनस का दो बटे तीन प्लस का चार बटे तीन, यहाँ लासा लेना सिक्स का, ये आएगा दो दूनी चार माइनस का दो दूनी चार माइनस का तीन त्रिका नौ प्लस छः दूनी बारह, ये मॉड में रहेगा, प्लस यहाँ पर सिस्टम लासा आएगा सिक्स का, सो तीन त्रिका नौ प्लस छः दूनी बारह माइनस दो दूनी चार प्लस का चार दूनी आठ, ठीक है, और यहाँ पर भी चार दूनी आठ होना है, यहाँ पर भी चार दूनी आठ हो जाएगा। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, अब बारह चार सोलह हो गया, नौ आठ सत्रह हो गया, तो माइनस का सत्रह प्लस का सोलह यानी माइनस का वन अपॉन सिक्स मॉड में रहेगा, प्लस यहाँ पर बारह आठ बीस, बीस नौ उनतीस, उनतीस में से चार गया तो बचेगा पच्चीस, तो ये बचेगा twenty five upon six plus का। अब देखो यहाँ पर यही इसीलिए मॉड लिया क्योंकि ये आपको माइनस का वन अपॉन सिक्स कह रहा, अगर आप माइनस का वन अपॉन सिक्स मतलब मॉड नहीं लेंगे तो फिर क्या करेंगे, पच्चीस बटे छः के साथ आप घटा देंगे, जबकि घटना नहीं है, मॉड की वजह से ही हो जाएगा positive one upon six plus यहाँ पर आएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्स और ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स अपॉन सिक्स, यानी आंसर आना है थर्टीन अपॉन का थ्री वर्ग इकाई। लेकिन अगर आप मॉड नहीं लेते तो फिर चौबीस बटे छः कर देते, इस हिसाब से बारह बटे तीन निकाल देते आप आंसर, वो की जो कि गलत हो जाता है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि चूंकि अगर जो ग्राफ है, ग्राफ में अगर कोई सिस्टम नीचे की तरफ इस तरह बन रहा है तो उस सिस्टम के लिए फिर हम मॉड लेकर चलेंगे, मॉड्यूलस यानी मापांक में लेकर चलेंगे और आंसर दिखाएंगे। आगे बात करते हैं और आपको उदाहरण नंबर तेरह कुछ इस प्रकार से दिया है कि x बराबर जीरो एवं x बराबर टू पाई के मध्य वक्र y बराबर cos x से घिरे क्षेत्र का अभीष्ट क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो अब यहाँ पर आपको यह ध्यान होना चाहिए कि y बराबर जो cos x दे रहा है तो cos x का जो ग्राफ प्लॉट होता है, cos x का जो ग्राफ बनता है वो किस तरीके से बनता है, और इसको आपको चैप्टर नंबर दो में अच्छी तरीके से बताया गया है। Sine x, cos x, tan x, इनके आपको साइन एक्स और कॉस एक्स का तो आपको पता ही हो क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है, ठीक है, लेकिन sine x, cos x, tan x के इनके आपको ग्राफ पता होने जरूरी है जो कि आपको चैप्टर नंबर दो में बताए जाते हैं। और बहुत ही ज़्यादा सिंपल चैप्टर है, कुछ ग्राफ बनता है, कुछ ज़्यादा कुछ उसमें लगता नहीं है कि जो अगर हम बात करें कॉस एक्स के ग्राफ की तो कुछ इस प्रकार से आप ड्रॉ कर सकते हो कि कॉस जीरो का मान एक से स्टार्ट होता है तो यहाँ से हम लेते हैं इस तरीके से और इस तरीके से हम ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, कुछ इस प्रकार से।
और यहाँ पर हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं इस तरीके से। और आपको पता है यहाँ पर ये वैल्यू है जीरो के लिए, देन ये वाली वैल्यू है पाई बाई टू, नब्बे पर एक होता है इसलिए यहाँ पर है पाई, ये है थ्री पाई बाई टू और यहाँ पर है टू पाई, ठीक है। ये अब ये सारा आपको क्षेत्रफल वो निकालने के लिए कह रहा है कि भाई इतना पूरा क्षेत्रफल निकाल के आप बताओ। और इस बात को ध्यान रखिएगा कि चूंकि आप जो है नीचे वाला एरिया निकाल रहे हैं और जब नीचे वाला एरिया आपको फाइंड करना होगा तो क्या लगा देंगे भाई, मॉड लगा देंगे। अगर हम नीचे वाले एरिया की बात करें तो नीचे वाले एरिया को फाइंड करने के लिए हमको मॉड लगाना पड़ेगा। बात समझ में आई होगी आपको। नीचे वाला एरिया निकालने के लिए आपको मॉड लगाना पड़ेगा, ऊपर के लिए मॉड नहीं लगाना पड़ता, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में भी मैंने ये चीज़ बताई थी आपको। तो इतना कुल मिला के एरिया निकालना है, सिंपल है, ठीक है। और लिमिट भी आपको मैं क्लियर कर दूं कि लिमिट भी आपको स्पष्ट दिख रही है कि पहले इसके लिए आप यहाँ से जीरो से पाई बाई टू लेने वाले हैं, देन यहाँ से पाई बाई टू से आप थ्री पाई बाई टू की तरफ जाने वाले हैं and three pi by two से आप टू पाई के लिए जाने वाले हैं और y की वैल्यू तो कॉस एक्स ही रखने वाले हैं, ठीक है। तो इस तरीके से लिमिट हो जाएगी कुछ कुल मिलाकर। तो यहाँ से आप कह सकते हैं कि भाई अभीष्ट क्षेत्रफल, ठीक है, अभीष्ट क्षेत्रफल। तो अभीष्ट क्षेत्रफल क्या रहने वाला है कि जीरो से pi by two y into d x plus ये जो नीचे वाला सिस्टम है वो मॉड में रहेगा, तो पाई बाई टू से three pi by two y into d x ये हो जाएगा, और plus three pi by two से टू पाई के लिए वाई इंटू डी एक्स ये रहेगा सिस्टम इस तरीके से, ठीक है। अब सिंपली यहाँ पर हम y की जगह cos x रखने वाले हैं। सो जीरो से pi by two cos x d x plus mod के अंदर integration of pi by two three pi by two cos x d x और प्लस इंटीग्रेशन लेने वाले हैं थ्री पाई बाई टू से two pi cos x into d x, ठीक है। यहाँ पर अब आपको पता है cos x का मान sin x होता है, तो यहाँ पर सिंपली हम ले लेंगे sin x, लिमिट जाएगी जीरो से pi by two plus mod के अंदर ये है भाई sin x और लिमिट जानी है पाई बाई टू से three pi by two, mod कर दिया प्लस और यहाँ पर ले रहे हैं sin x और लिमिट ले ली थ्री पाई बाई टू से टू पाई। अब देखो सवाल बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो गया है, ज़्यादा कुछ करने के लिए इसमें रह नहीं गया है आपके पास। लिमिट रख देंगे sine pi by two minus का sine zero plus मोड के अंदर यहाँ ले रहे हैं sine three pi by two minus का sine pi by two plus यहाँ पर ले रहे हैं साइन टू पाई माइनस का sine three pi by two. अब यहाँ पर सिंपली पहले हम sine three pi by two यानी कि साइन दो सौ सत्तर और साइन तीन सौ साठ ज्ञात कर लेते हैं। तो साइन दो सौ सत्तर की अगर हम बात करें तो साइन दो सौ सत्तर को आप सिंपली लिख सकते हैं एक सौ अस्सी प्लस नब्बे, तीसरे चतुर्थांश में साइन नेगेटिव होता है और एक सौ अस्सी में नो चेंज होता है, तो आएगा माइनस का साइन नब्बे यानी कि माइनस का वन। तो साइन दो सौ सत्तर का मान होने वाला है माइनस का मान और साइन तीन सौ साठ का मान हो जाएगा जीरो, ठीक है। साइन तीन सौ साठ, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि साइन एक सौ अस्सी प्लस एक सौ अस्सी और ये हो जाएगा माइनस का साइन एक सौ अस्सी और यहाँ से हम ले सकते हैं माइनस का साइन नब्बे प्लस नब्बे, ठीक है। और साइन नब्बे में चेंज हो जाता है, दूसरे चतुर्थांश में पॉजिटिव होता है, तो ये हो जाएगा कॉस नब्बे और कॉस नब्बे जीरो होता है, तो साइन तीन सौ साठ हो जाएगा जीरो और साइन दो सौ सत्तर हो जाएगा माइनस का एक, ठीक है। साइन दो सौ सत्तर हो जाएगा माइनस का एक, तो इतना आपको क्लियर रहेगा, है ना। तो यहाँ से अब वैल्यू सारी पुट कर दें तो साइन नब्बे का मान वन माइनस यहाँ पर साइन जीरो का मान जीरो प्लस मोड के अंदर साइन दो सत्तर का मान माइनस एक minus sine pi by two यानी साइन नब्बे का मान माइनस वन होता है तो माइनस लगाया तो ये माइनस एक होने वाला है, प्लस यहाँ पर zero minus sine three pi upon two minus one इस तरीके से, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन प्लस मोड के अंदर माइनस का टू प्लस ये हो जाएगा वन। सो यहाँ से हम कह रहे हैं one plus two plus one बराबर चार वर्ग इकाई, ठीक है। सिंपल सवाल था, ज़्यादा कुछ खास इसमें ज़्यादा कठिन सवाल नहीं था, बढ़िया तरीके से आपने लगा लिया। आगे बात करते हैं, अगला उदाहरण देखते हैं। उदाहरण आपका इंपॉर्टेंट उदाहरण है, इंपॉर्टेंट रखिएगा, ठीक है। किताब में आप स्टार वगैरह लगा लीजिएगा और इसको इंपॉर्टेंट रखिएगा क्योंकि बढ़िया सवाल है। और क्या कह रहा है सवाल कि सिद्ध कीजिए कि वक्र वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स एवं एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई रेखाओं x बराबर जीरो, x बराबर चार, y बराबर चार एवं y बराबर जीरो से घिरे वर्ग के क्षेत्रफल को तीन बराबर भागों में विभाजित करते हैं। अब जरा समझिएगा कि सबसे पहली बात तो x बराबर जीरो और y बराबर जीरो जो है वो x अक्ष और y अक्ष को बता रहा है। X बराबर जीरो क्या है, x अक्ष है, y बराबर जीरो y अक्ष है। X बराबर चार y अक्ष के समांतर खींची गई रेखा होगी, x बर, x बराबर चार ये y अक्ष के समांतर खींची गई रेखा, ठीक है। और y बराबर चार x अक्ष के समांतर खींची गई रेखा, ये वाली जो आप लाइन देख पा रहे हैं ये रेखा, ठीक है, इस तरीके से होगी। इसके अलावा y स्क्वायर बराबर फोर एक्स, एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में खींचा गया परवलय, एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में खींचा गया परवलय, ठीक है। और एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, वाई अक्ष की धनात्मक दिशा में खींचा गया परवलय होता है, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर अगर हम इस चित्र को समझने की बात करें तो वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स कुछ इस तरीके से, एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई कुछ इस तरीके से, ठीक है। और एक्स अक्ष तो ये एक्स बराबर जीरो ये वाई लाइन, देन वाई बराबर जीरो ये वाई लाइन इस तरीके से, और x बराबर चार और y बराबर चार। अब देखो x बराबर चार और y बराबर चार यहाँ पर मिलेंगे, क्यों? क्योंकि आप अगर इन दोनों को हल करते हैं ना तो ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिलने वाला है, ये फोर फोर मिलने वाला, देख लीजिएगा हल करके। तो यहाँ पर आप एक लाइन x बराबर, ये y लाइन होगी x बराबर चार की, और इस तरीके से लाइन डाल देंगे तो ये y लाइन होगी y बराबर चार की, जो यहाँ पर आपको दे रहा है x बराबर चार और y बराबर चार लाइन के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से लाइन डालनी है। फिर वो कह रहा है कि घिरे वर्ग, अब ये जो आप एरिया देख पाएंगे, ये एरिया ये जो है वो वर्ग को बता रहा है। किसको बता रहा है? वर्ग को। आप ये देख पाएंगे कि वर्ग को बताएगा, क्यों? क्योंकि आमने सामने की भुजाएं चारों तरफ बराबर हो रही हैं इस वजह से। फिर ये कह रहा है कि अगर वर्ग है तो ये तीन बराबर भागों में विभाजित हो रहा है, मतलब ये एक, ये दो और ये तीन, ये तीन बराबर हिस्से इसके होंगे। समझना बात, इसके जो हिस्से होने वाले हैं कितने हिस्से होने वाले हैं? तीन बराबर हिस्से होने वाले हैं। तो सिंपल है कि अगर आपको ऊपर पहला वाला हिस्सा निकालना, समझना समझना बात, अगर आपको पहला वाला हिस्सा निकालना तो ये y अक्ष के अकॉर्डिंग जा रहा है, किसके अकॉर्डिंग जा रहा है? Y अक्ष के। तो इसको निकालने के लिए आप लिमिट पहली बात तो जीरो से चार जाएगी और y अक्ष के लिए x इंटू डी वाई ले लेंगे, और इसके लिए आपको जो परवलय लेना होगा वो ये वाला परवलय लेना होगा। ये वाला परवलय कौन सा था देख पाएंगे अगर आप, दिख रहा है ये वाला था वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, तो यहाँ से आपको x की वैल्यू चाहिए पड़ेगी, ठीक है। अगर हम बात करें बीच वाले की तो बीच वाले को निकालना बढ़िया बड़ा आसान होता है, ऊपर वाले में से नीचे वाला घटा देते हैं, लिमिट तो आपको वही चाहिए, ठीक है। ऊपर वाला कौन सा भाई? ऊपर वाला है ये वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, और नीचे वाला कौन सा है? नीचे वाला आपका ये वाला है। ध्यान रखिएगा ये वाली लाइन ऊपर पहुंच गई तो आप ये मत सोचिएगा कि ये वाला एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई वाला ऊपर वाला है, नहीं, समझ रहे हो बात, एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई वाला ऊपर वाला नहीं है, जबकि वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स आप ऊपर देख रहे हैं, ये ऊपर सिस्टम ऊपर कौन सा सिस्टम, ये ऊपर वाला है, ठीक है। तो सिंपल बात है कि वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स और एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, इन दोनों को घटाना और एक्स के सापेक्ष ले लेना। तीसरे वाले की बात करें तो तीसरा वाला सिंपल है, यहाँ पर एक्स के सापेक्ष हम ले लेंगे और आप जो परवलय लेंगे ये वाला लेंगे एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, तो यहाँ से हम वाई की वैल्यू निकाल लेंगे। तो कुछ इस तरीके से आपको सवाल लगा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिंपली कह देते हैं कि हमने जैसे इसको माना, ये हो गया फर्स्ट, ये हो गया सेकंड और ये हो गया थर्ड, ठीक है। यहाँ पर ये अच्छा पहले इन दोनों को हम हल कर लेते हैं परवलय, ठीक है। तो परवलय जो कि आपका वक्र दे रखा है परवलय वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स एवं एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई से, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ से y की जो वैल्यू वो निकालो एक्स स्क्वायर अपॉन फोर और इसमें रख दो, तो ये कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपने निकाला और एक्स स्क्वायर अपॉन फोर को यहाँ रखा बराबर फोर एक्स, तो कितना मिल जाएगा, एक्स की पावर फोर अपॉन सिक्सटीन बराबर फोर एक्स, तो ये हो जाएगा एक्स की सोलह चौको चौंसठ, चौंसठ एक्स, तो यहाँ पर ले लीजिए एक्स की पावर फोर माइनस का चौंसठ एक्स बराबर जीरो, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि x कॉमन निकालने पर x की पावर थ्री माइनस का चौंसठ बराबर जीरो। तो यहाँ पर सिंपली हमने क्या बता दिया कि x बराबर जीरो और अगर चौंसठ का घनमूल निकालेंगे तो चार निकल के आएगा, तो x का मान जीरो और चार। अब यदि जब x बराबर जीरो तो y बराबर कितना हो जाएगा, सिंपली वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स था, तो यहाँ से हम कह सकते हैं y बराबर हो जाएगा जीरो। जब x बराबर चार तो y बराबर चार, क्यों? क्योंकि प्रथम चतुर्थांश की बात हो रही है, यहाँ पर जो कुछ भी सिस्टम घट रहा है वो किसमें हो रहा है, प्रथम फर्स्ट कोऑर्डिनेट में हो रहा है, ठीक है। अब अगर आपने यहाँ पर y का मान चार गुणे चार रखा तो वाई स्क्वायर बराबर वाई बराबर हो जाएगा अंडर रूट सोलह, वाई बराबर प्लस माइनस चार, लेकिन प्रथम चतुर्थांश में आपको सिर्फ और सिर्फ प्लस वाली बात करनी है तो चार हो जाएगा। तो यहाँ से आपने क्या निकाला, इसका मतलब जो परवलय आप देख पा रहे हैं कि प्रतिच्छेद, जो परवलय जो हो रहा है प्रतिच्छेद हो रहा है, कहाँ कहाँ हो रहा है प्रतिच्छेद, ठीक है। तो यहाँ आप देख पाएंगे एक तो ये जीरो जीरो पॉइंट पर प्रतिच्छेद हो रहा है और एक ये फोर फोर वाले पॉइंट पर प्रतिच्छेद हो रहा है, ठीक है। और इस हिसाब से सिंपली आप ये कह सकते हैं ये वाली जो रेखा ये x बराबर चार के लिए, ये वाली रेखा है वो y बराबर चार के लिए, y बराबर चार के लिए, ठीक है। और अगर मैं पॉइंट की बात कर लूँ तो इस जगह पर पॉइंट हो जाएगा फोर जीरो और इस जगह पर पॉइंट हो जाएगा जीरो फोर, इस तरीके से, ठीक है। ये आप समझ गए। और अगर आपको पहला क्षेत्रफल निकालना है प्रथम वाले हिस्से का, तो पहले वाले हिस्से का निकालने के लिए y अक्ष के सापेक्ष लेंगे और जो परवलय आपको पकड़ना है वो वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स का पकड़ना है, ठीक है। तो इस, इस प्रकार से दे, देख लीजिए। तो हम कह रहे हैं क्षेत्र वन, ठीक है। तो यहाँ से हमने ले लिया क्षेत्र फर्स्ट। अब देखो वन टू थ्री किसी को भी मान सकते हैं, आपको तो ये मेन समझना है कि किस तरीके से होके निकलेगा, ठीक है। अगर एक बार और मैं आपको ड्रॉ करके बताऊं इस चीज़ को, ऐसे वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, फिर एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई, देन ये एक्स बराबर जीरो, देन ये वाई बराबर जीरो, यहाँ पर एक्स बराबर चार, ये वाई बराबर चार, ठीक है। तो इसको निकालना है।
तो इसके लिए हम y अक्ष के सापेक्ष ले रहे हैं और y अक्ष के सापेक्ष ले रहे हैं, लिमिट हो जाएगी जीरो से चार के लिए, और y अक्ष के सापेक्ष ले रहे हैं। और परवलय कौन सा लेने वाले, परवलय हम ये वाला परवलय इस्तेमाल करने वाले हैं क्योंकि ये एरिया निकालने वाले हैं, ठीक है। तो ये वाला इस्तेमाल कर रहे हैं। ये वाला परवलय कौन सा था आपका, वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, और y के सापेक्ष लेना है तो यहाँ से आपको x की वैल्यू चाहिए पड़ती है, वाई स्क्वायर बराबर फोर, ठीक है। इसी तरह ये वाला होगा, ये वाला इसको हमने सेकंड मान लिया, ये वाला तीसरा वाला होगा इसी तरह सेम जैसे हम फर्स्ट पहला लगाने वाले हैं, ठीक है। समझिएगा इस बात को। तो क्षेत्र एक की बात कर लें तो यहाँ से क्षेत्र एक में क्षेत्रफल, क्षेत्रफल या हम कह सकते हैं इसको एरिया वन, एरिया वन। तो एरिया वन की अगर हम बात कर रहे हैं तो कितना ले रहे थे कि इंटीग्रेशन ऑफ, इसको इस तरीके से ले लेते हैं कि इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से फोर, और जो क्षेत्र एक ले रहे थे वो आप y अक्ष के सापेक्ष ले रहे थे, तो x इंटू डी वाई करने वाले हैं, ठीक है। माइंड में रखिएगा, आपके सामने चित्र होना चाहिए कि जो एरिया फर्स्ट हो रहा था वो y अक्ष के सापेक्ष ले रहे थे और परवलय ले रहे थे y square four x, x की वैल्यू आ जाएगी x four y, y square upon four, ठीक है। तो यहाँ से हम ले रहे हैं इंटीग्रेशन जीरो से four y square upon four into d y, ठीक है। सो यहाँ पर वन अपॉन फोर बाहर निकाला, ये हो जाएगा y की power three upon three, limit चली जाएगी जीरो से चार के लिए। अब वैल्यू पुट कर देंगे, so one upon four and यहाँ पर ले रहे हैं वन अपॉन थ्री को साइड में निकाल लीजिए। सबसे पहले फोर रखेंगे तो फोर की पावर थ्री माइनस जीरो की पावर थ्री इतना हो जाएगा। तो यहाँ से हम कह रहे हैं एक बटे बारह, चार तीन बारह हो गया, और ये हो गया चौंसठ माइनस का जीरो यानी कि चौंसठ बटे बारह। तो चार से ले लीजिए तो सोलह बार में और ये तीन बार में, तो सोलह बटे तीन वर्ग इकाई ये मिल जाएगा आपको, सिंपल, ठीक है। अब इसी प्रकार से हम क्षेत्र तीन निकालते हैं सबसे पहले, ठीक है, क्योंकि क्षेत्र एक और जो तीन था वो बिल्कुल सिमिलर था, ठीक है। आपको कैसे भी निकाल लेना कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि तीनों ही बराबर दिखाने, ठीक है। इस बात को समझिएगा। अगर मैं क्षेत्र ये आपने बीच वाला दो, दो माना और ये नीचे वाला को हम तीसरा मान के चलते हैं, और ये वाले क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, इस वाले क्षेत्र की, तो ये वाला जो क्षेत्र आप देख पा रहे हैं, ये वाला क्षेत्र ये किसके सापेक्ष हो गया, ये एक्स अक्ष के सापेक्ष है। अब एक्स अक्ष में अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर आपको जीरो लेना है, यहाँ पर आपको सिंपली चार लेना है, लिमिट भी हो गई। और परवलय किसकी बात हो रही है, ये परवलय ये वाला ले रहे हैं, ये वाला जो है वो एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई और एक्स अक्ष के सापेक्ष बात कर रहे हैं तो हम वाई वाई की वैल्यू निकालेंगे एक्स स्क्वायर अपॉन फोर और लिमिट जाएगी जीरो से चार के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ले लिया क्षेत्र नंबर तीन, क्षेत्र तीन, ठीक है, इसको हम बोल सकते हैं क्षेत्रफल और एरिया थ्री, ठीक है, एरिया थर्ड नंबर। तो यहाँ पर आप कर रहे हैं कि लिमिट जो जानी है जीरो से चार के लिए y इंटू डी एक्स, क्योंकि एक्स अक्ष के सापेक्ष ले रहे हैं और एक्स अक्ष के सापेक्ष मैंने आपको फॉर्मूले के तौर पर बताया है कि y इंटू डी एक्स मानते हैं, ठीक है। सो ये कितना हो जाएगा, y, y की value x square upon four रखनी है तो जीरो से चार x square upon four d x, तो यहाँ से वन अपॉन फोर बाहर निकाला, x की power three upon three and zero से चार हो जाएगा। यहाँ पर सिंपली हम तीन को बाहर निकालेंगे तो एक बटे बारह हो जाएगा, चार की पावर तीन हो जाएगा चौंसठ, माइनस की पावर तीन हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि चौंसठ बटे बारह यानी कि सोलह बटे तीन वर्ग इकाई, ये मिल गया तीसरा क्षेत्रफल की बराबर आया। अब क्षेत्र नंबर दो की बात कर लेते हैं जो बीच वाला हिस्सा था, क्षेत्र टू, ठीक है, क्षेत्र टू यानी कि क्षेत्रफल निकालना है आपको, इसको हमने नाम दे दिया एरिया सेकंड, ठीक है। अब सिंपली अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो किस तरीके से निकाले थे, ये था वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, ये था एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, और अगर आपको बीच का हिस्सा निकालना है, कौन सा हिस्सा निकालना है आपको, बीच वाला अगर आपको एरिया निकाल के दिखाना है, ये एक्स अक्ष ये वाई अक्ष, तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ऊपर वाले हिस्से में से, अब ऊपर वाला हिस्सा कौन सा जा रहा था, ऊपर वाला ये हिस्सा था, यानी ये था वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, नीचे वाले को हम घटा देंगे, ये नीचे वाला था एक्स स्क्वायर बराबर फोर वाई, ठीक है, और लिमिट तो यही वाली एक्स एक्स के सापेक्ष बात कर रहे हैं, तो ये एक्स बराबर जीरो से एक्स बराबर चार के लिए लिमिट जाएगी और ऊपर वाले से नीचे वाले को घटा देना। तो यहाँ से हम लिमिट जीरो से चार के लिए ले रहे हैं और ऊपर वाला जो है, और चूंकि y के लिए लेना है, ठीक है, हाँ इस बात को ध्यान रखिएगा कि एक्स अक्ष के सापेक्ष, एक्स अक्ष के सापेक्ष फॉर्मूला क्या बनता है, y इंटू डी एक्स। तो इसमें से हमने पहले वाले में से जो ऊपर जा रहा है ये वाला सिस्टम, यहाँ से हमने y की वैल्यू निकाली जो कि हो जाएगी under root four x then minus, फिर हमने ये नीचे वाला हिस्सा पकड़ा तो नीचे वाला हिस्सा ये वाला हिस्सा है, और यहाँ से हमने y की वैल्यू निकाली x square upon four, x square upon four and d x, इस तरीके से, ठीक है। हाँ तो इसको समझा करिए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। अब यहाँ पर सिंपली ये बचेगा टू और अंडर रूट एक्स का मिल जाएगा एक्स की पावर तीन बटे दो बटे तीन बटे दो माइनस का वन फोर बाहर निकाला और यहाँ पर मिल जाएगा एक्स की पावर थ्री अपॉन थ्री, ठीक है, और लिमिट जानी है जीरो से चार के लिए। अब यहाँ पर सिंपली टू इंटू दो बटे तीन कर लिया और ये एक्स की पावर तीन बटे दो माइनस का एक बटे बारह एक्स की पावर तीन और जीरो और चार। अब अपर लिमिट रखते हैं फोर, तो ये हो जाएगा चार बटे तीन, अपर लिमिट फोर रखा तो फोर की पावर तीन बटे दो minus one upon twelve four की पावर थ्री, ठीक है। माइनस का लोअर लिमिट रखेंगे तो ये तो जीरो हो जाना है क्योंकि जीरो की रख, रखेंगे वैल्यू, तो जीरो की पावर तीन बटे दो माइनस एक बटे बारह जीरो की पावर तीन, ठीक है।
तो ये वाला जो सिस्टम है ये टोटल आपका जीरो हो जाएगा, क्योंकि जीरो के साथ गुणा कर रहे हैं तो ये टोटल आपने हटा दिया। अब यहाँ पर आपको मिल जाएगा चार बटे तीन। अब देखो चार की पावर तीन बटे दो, तो पहले अगर आपने वर्गमूल किया, क्योंकि बटे दो है, तो अगर वर्गमूल किया तो दो मिल जाएगा और दो की पावर तीन हो जाएगा आठ, तो गुणे आठ माइनस एक बटे बारह गुणे चौंसठ, आठ चौको बत्तीस, बत्तीस बटे तीन माइनस का यहाँ पर आप ले रहे हैं चार से सोलह चौको चौंसठ, तो सोलह बटे तीन, ठीक है, तो एलसीएम आ जाएगा तीन का, और यहाँ पर हो जाएगा भाई बत्तीस माइनस का सोलह, यानी आप कह रहे हैं सोलह बटे तीन वर्ग इकाई। तो आपने देखा कि तीनों ही क्षेत्र के जो थे वो एरिया बराबर आ रहे हैं। तो यहाँ पर आप क्या कह रहे हैं कि चूंकि एरिया वन बराबर एरिया टू बराबर एरिया थ्री बराबर सोलह बटे तीन वर्ग इकाई, हेंस प्रूव्ड सिद्ध हो गया भाई। क्लियर बात है, हेंस प्रूव्ड इति सिद्धम। उदाहरण नंबर पंद्रह की बात करते हैं। आपको कह रहा है कि क्षेत्र X Y such that zero less than equal to Y less than equal to x square plus one, zero less than equal to y less than equal to x plus one and zero less than equal to x less than equal to two का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखो देखने में सवाल कठिन लग सकता है, लेकिन इतना ज़्यादा कुछ है नहीं सवाल में। और यहाँ पर आपको मेनली समझना है कि क्या सिस्टम निकल के आ रहा है। तो अगर मैं बात करूँ पहले सिस्टम की, ये वाला सिस्टम, तो ये आपका परवलय बनेगा। कैसे? आपको सिंपली ले लेना है y बराबर y बराबर यहाँ से हम ले लेंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि ये एक्स स्क्वायर बराबर y माइनस वन। अब ये क्या आपको दिख रहा है, एक परवलय दिख रहा है ना, तो परवलय, अब ये किस तरीके का परवलय है, परवलय एक्स स्क्वायर बराबर y माइनस वन में शीर्ष, अब यहाँ पर जो शीर्ष हो जाएगा ये जीरो वन होगा, ठीक है ना, माइनस आप देख, माइनस एक आप देख पा रहे हैं, जीरो वन। और आगे आपको जो लेना है वो यहाँ पर सिंपली इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप ले रहे हैं y बराबर x प्लस वन, ठीक है, इस सिस्टम में y बराबर x प्लस वन ले लेंगे और यहाँ पर आप x बराबर दो ले रहे हैं, तो यहाँ पर आप रेखा ले रहे हैं और रेखा रेखा y बराबर x प्लस वन तथा x बराबर दो में, ठीक है, इसका आपको क्षेत्रफल निकाल के दिखाना है। क्लियर बात होनी चाहिए, समझिए। अब अगर मैं आपको बताऊं तो देखो यहाँ पर इस तरीके से आप ले लेंगे और परवलय जो लेगा लेंगे, चूंकि परवलय आपका क्या है एक्स स्क्वायर बराबर वाई, यानी जो है वाई अक्ष की धनात्मक दिशा में खुलने वाला और शीर्ष वन जीरो हो रहा, तो थोड़ा सा आप ऊपर से परवलय लेंगे, इस बात को समझिए, इस तरीके से परवलय लेना। फिर अगर मैं बात करूं आगे आपको कह रहा है कि y बराबर x प्लस वन। अब y बराबर x प्लस वन का एक आप आइडिया लगाइए कि अगर आपने x का मान जीरो रखा, अगर आपने x का मान जीरो रखा तो y का मान कितना मिलेगा, अगर आपने x का मान जीरो रखा तो y का मान आपको मिलेगा एक, और अगर आपने y का मान जीरो रखा, तो आपको x का मान कितना मिलना है, माइनस एक मिलना है, ठीक है। तो लगभग जो आपकी जाएगी रेखा वो कुछ इस तरीके से होकर जाएगी। यहाँ पर आपने ले लिया तो कुछ इस तरीके से हो, होकर जाती है रेखा, इस तरीके से, समझ गए बात, ठीक है। ऐसे होकर पास जाएगी रेखा। दूसरा यहाँ पर जो बिंदु होगा, ये वाला बिंदु होगा माइनस एक जीरो, ये वाला जो बिंदु होगा, ये वाला बिंदु होगा जीरो वन, और ये जीरो वन जो थी वो इस परवलय का, ये जो आप जीरो वन देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये जीरो वन, तो ये जीरो वन इस परवलय का शीर्ष भी था, तो निश्चित तौर पे जो रेखा है वो शीर्ष से होकर जाएगी। दूसरा वो कह रहा था कि x बराबर दो, तो हमने x बराबर दो ले लेना है, तो यहाँ से एक, एक आइडिया लेते हुए हम यहाँ से x बराबर दो के लिए एक रेखा इस तरीके से खींच सकते हैं, ये रेखा, तो ये हो जाएगी x बराबर दो की लाइन। यहाँ पर ये जो कट रहा है इस तरीके से, ये जो रेखा जाएगी ये हो जाएगी x बराबर वन की रेखा, ठीक है। इस बात को समझिएगा, इस तरीके से आपको डाल लेना है। अब अगर मैं आपको बताऊं कि क्षेत्रफल आपको कैसे निकालना है, इतना आप समझे होंगे, ठीक है, इतना आप समझे होंगे। देखो रेखा और ये जो है प्रतिच्छेद कर रही हैं, रेखा और परवलय प्रतिच्छेद कर रहे हैं, तो रेखा और परवलय का यहाँ पर कर रहे हैं ना, इस जगह पर रेखा और वो रेखा और परवलय, तो सिंपली आप दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु निकाल लेंगे, तो ये जो रेखा आपने डाली, ये रेखा आपको पता चल जाएगी कि कौन सी आपने रेखा डाली है, ये वाली रेखा अगर आप करते हैं, ठीक है, ये आपको रेखा चल जाएगी। तो समझिए, अब एक आइडिया मैंने आपको दे दिया कि किस तरीके से करना। अब जरा समझते हैं कि करना क्या है, किस तरीके से सवाल को आपको लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहले परवलय, अच्छा यहाँ पर आपको इस बारे में कोई दिक्कत नहीं, x बराबर दो, तो x बराबर दो एक ऐसी रेखा होगी जो y अक्ष के समांतर खींची जाएगी, सिंपल, ठीक है। सो परवलय, परवलय x स्क्वायर बराबर y माइनस एक और रेखा y बराबर x प्लस वन में, तो कुछ नहीं करो, रेखा का y परवलय में रख देंगे अगर, तो हम x स्क्वायर बराबर यहाँ पर ले रहे हैं x plus one minus one और x का पक्षांतर करेंगे, एक और एक तो घट जाएगा, तो स्क्वायर माइनस एक्स बराबर जीरो, x कॉमन निकालेंगे तो x माइनस वन बराबर जीरो, तो यहाँ से हम सिंपली कह सकते हैं बराबर कितना आ जाएगा, ये x बराबर हो जाएगा जीरो और एक, ठीक है। अब अगर रेखा की बात कर लें तो रेखा था y बराबर x प्लस वन, और अगर आपने x का मान जीरो रखा, अगर आपने x का मान जीरो रखा यहाँ पर, ये रेखा आप देख पा रहे हैं ना, हाँ, तो यहाँ पर अगर आपने x का मान जीरो रखा तो y का मान एक मिलेगा, और अगर आपने x का मान एक रखा तो y का मान दो मिलेगा। अब दो रेखा और परवलय कौन कौन से बिंदु पर कट रहे थे, रेखा और परवलय इस वाले बिंदु पर कट रहे थे, आप निश्चित तौर पर देख पाएंगे ये बिंदु, ठीक है। तो ये जो दो बिंदु थे यहाँ पर कट रहे थे और इसके आपने पॉइंट निकाल दिए, ठीक है। पहला पॉइंट तो सिंपली आप ये कह सकते हैं कि ये हो जाएगा जीरो वन, ठीक है, एक पॉइंट कितना हो रहा है आप ये देख पाएंगे कि एक पॉइंट हो रहा है वन और एक पॉइंट हो रहा है वन टू। तो दूसरा जो वन टू वाला पॉइंट होगा, ये जहाँ पर रेखा कट रही है, रेखा और परवलय कट रहे हैं, यहाँ पर इस जगह पर ये वाला पॉइंट हो जाएगा कि नहीं, बिल्कुल ठीक है। ये वाला जो पॉइंट हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, वन टू हो जाएगा, one and two, one and two हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप बता दें, क्लियर बात है। अब अगर वन टू हो जाएगा तो आप निश्चित तौर पे कह सकते हैं कि ये अगर हमने लाइन डाली, ठीक है, अगर हमने ये जो लाइन डाल दी है तो ये लाइन इस हिसाब से x बराबर वन को प्रदर्शित करेगी। किसको प्रदर्शित करने वाली है, x बराबर वन को प्रदर्शित करने वाली है, ठीक है। ये जो लाइन डाल दी आपने, ये वाली लाइन, ये x बराबर वन को प्रदर्शित करेगी। और यहाँ पर बिंदु कितना होगा, यहाँ पर बिंदु होगा वन जीरो। ये आपने लाइन डाली थी x बराबर दो के लिए, तो यहाँ पर टू जीरो, यहाँ पर बिंदु है जीरो जीरो। वैसे जीरो जीरो का कोई काम नहीं रहेगा, ठीक है, इतना। अब आपको क्षेत्रफल निकालना है इससे पूरा घिरा, तो जो क्षेत्रफल निकल के आएगा वो आप ये दिखाएंगे, ये वाला एरिया, समझिएगा बात, ये एरिया आपको आना है बेसिकली, एक ही, एक तो ये एरिया और ये वाला जो आप पहला एरिया देख पाएंगे, ठीक है, ये वाला जो आप पहला एरिया, ये वाला एरिया देख पा रहे हैं, ये किसके अंतर्गत आएगा, ये परवलय के अंतर्गत आएगा। किसके अंतर्गत आपको देखना है, परवलय के अंतर्गत आपको देखना है, ठीक है, समझना बात को, किसके, परवलय के अंतर्गत। और दूसरा आप ये वाला क्षेत्रफल दिखाएंगे, ये वाला एरिया आप दिखाने वाले हैं, ये वाला एरिया, और ये वाला जो आप एरिया लेने वाले हैं वो रेखा के अकॉर्डिंग, रेखा के अंतर्गत आप दिखाने वाले हैं। ठीक है बात, ये वाला जो आपको एरिया देखना है ये किसके अंतर्गत देखना है, ये रेखा के अंतर्गत देख लेना, समझ गए बात, इस तरीके से आपको देख लेना। लिमिट की बात कर लें तो जो पहला क्षेत्रफल लेना है वो आपको यहाँ से लिमिट x बराबर माइनस एक से। अच्छा एक चीज़ और थी, एक ये वाला नीचे वाला एरिया नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा समझिएगा, क्योंकि आपको सवाल में दे रखा है कि x greater than equal to zero और y greater than equal to zero, यहाँ पर ये भी दिया है ना, मेंशन किया है x greater than equal to zero, y greater than equal to zero. तो इस हिसाब से अगर x greater than equal to zero, y greater than equal to zero दिया है तो फिर आपको x अक्ष और y अक्ष के बारे में बात कर रहा है, तो ये वाला एरिया नहीं पकड़ेंगे अपन, ये नीचे वाला एरिया नहीं लेना है बेसिकली, ठीक है। तो इतना एरिया छोड़ देंगे और हम जो एरिया पकड़ने वाले हैं वो आपका इतना ही एरिया रहेगा, ठीक है, यही एरिया आपको लेना है इतना। X बेसिकली कहने का मतलब है x अक्ष का जो देख पा रहे हैं ना, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, ठीक है, ये वाला एरिया आपको देखना है कुल मिलाकर इतना एरिया, ठीक है, क्योंकि वहां पर आपको दे रखा है ना कि x greater than equal to zero and y greater than equal to zero, तो x अक्ष और y अक्ष को भी पकड़ना है जो मिस कर दिया था। इतना आपको समझ में आया होगा हर एक चीज़। अब आप देखना है और लिमिट कहाँ से कहाँ रखनी, लिमिट की अगर हम बात कर लें तो आप देख पाएंगे कि लिमिट जो होगी वो x बराबर जीरो से, ठीक है, लिमिट की अगर हम बात करते हैं तो लिमिट आप ले रहे हैं x बराबर जीरो से, यहाँ पर इस जगह पर x बराबर जीरो इस जगह x बराबर जीरो और x बराबर जीरो से x बराबर वन परवलय के लिए हो जाएगा और x बराबर वन से x बराबर जाएगा रेखा के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख पाएंगे कि ये तो परवलय हो गया भाई, ये वाला जो परवलय हो जाएगा ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर वाई माइनस वन। एक बात। दूसरा, यहाँ पर आपने देखा कि परवलय, परवलय एक्स स्क्वायर बराबर वाई माइनस वन और रेखा, रेखा y बराबर एक्स प्लस वन के प्रतिच्छेद बिंदु, के प्रतिच्छेद बिंदु। तो आपने इंटरसेक्टिंग पॉइंट निकाले ना, ये जो आप देख पा रहे थे ये, ये आपने इंटरसेक्टिंग पॉइंट निकाले, ठीक है। अब ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट आपने निकाल लिए जो कि हो गए जीरो वन वन टू है और वन टू है। यानी आपने ये कहा कि ये वाला जो पॉइंट था भैया समझिएगा, ये वाला जो पॉइंट था ये था जीरो वन और ये वाला पॉइंट था ये था वन एंड टू के आधार पे आप कह सकते हैं कि ये जो रेखा होगी ये होगी x बराबर वन और x बराबर दो आपको दे रखी थी, ठीक है, इतना। दूसरा आपको यहाँ पर हम ले लेते हैं x डैश, ये y, ये y डैश, और आपको सवाल में दे रखा था कि x greater than equal to zero, मतलब बेसिकली दिया सवाल में कि zero less than equal to x and zero less than equal to y। सवाल में देखिए लिखा है ना zero less than equal to x and zero less than equal to y लिखा है। तो इसका मतलब क्या है कि x greater than equal to zero and y greater than equal to zero. तो अब x greater than equal to zero and y greater than zero equal to zero का मतलब है x अक्ष एंड y अक्ष की बात कर रहा है बेसिकली, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको जो क्षेत्रफल निकाल के दिखाना है वो ये वाला क्षेत्रफल आपको निकाल के दिखाना है, इतना एरिया, ठीक है ना, इतना एरिया आपको, ये एरिया, इतना एरिया प्लस ये वाला एरिया आपको क्षेत्रफल निकाल के दिखाना है। ध्यान रखिएगा x की निगेटिव दिशा वाला जो एरिया है वो नहीं लेना है, क्योंकि x greater than equal to zero कह रहा है, और जब x greater than equal to zero कह रहा है तो x की निगेटिव दिशा वाला जो आप एरिया देखिए वो नहीं आपको लेना है इतना, ठीक है। तो इतना आपको क्षेत्रफल निकालने के लिए कह रहा है सवाल में, इतना। अब उसके लिए लिमिट क्या हो जाएगी, देखो अगर मैं बात करूं पहले क्षेत्रफल की तो यहाँ से पहले क्षेत्रफल जो होगा वो परवलय के लिए काम करेगा, और यहाँ पर आपको x बराबर जीरो से x बराबर एक के लिए लिमिट लेना है। और जो दूसरा आप क्षेत्रफल देख पाएंगे निश्चित तौर पे ये आपको x बराबर जीरो से x बराबर दो के लिए लेना है, और ये रेखा काम करेगी इसमें y बराबर x प्लस वन वाली, यहाँ पर रेखा काम करेगी y बराबर x प्लस वन के लिए। समझ गए बात। तो यहाँ से हम कह सकते हैं अभीष्ट क्षेत्रफल, यहाँ से निकाल लेंगे अभीष्ट क्षेत्रफल कुल मिलाकर, ठीक है ना।
तो अभीष्ट क्षेत्रफल हम कितना ले लेंगे, लिमिट जाएगी जीरो से वन के लिए, पहले सिस्टम लेना है परवलय वाई, ठीक है, परवलय वाई एक्स और प्लस कर देना है आपको, लिमिट लेंगे वन से टू के लिए, अभी आएगा रेखा के लिए वाई के लिए सिस्टम रेखा वाई इंटू डी एक्स, ठीक है। सो परवलय के लिए अगर हम वाई की बात करते हैं तो यहाँ से कितना निकलना है, एक्स स्क्वायर प्लस वन, परवलय के लिए निकलेगा जीरो से one x square into d x निकलना है और प्लस वन से टू, और रेखा का जो y था y बराबर एक्स प्लस वन था, तो रेखा y के लिए x plus one and d x ये रख देंगे और हल कर लेंगे तो निकल आएगा। तो यहाँ से कितना हो रहा है भाई, x की power three upon three plus x, limit है जीरो से वन के लिए, प्लस यहाँ पर बात करें ये हो जाएगा x square upon two plus x और लिमिट जाएगी वन से, ठीक है। तो यहाँ पर आप ले रहे हैं अपर लिमिट सबसे पहले रखेंगे तो वन रखने पर ये हो जाएगा one upon three plus one and lower limit रखने पर ये हो जाएगा, लोअर लिमिट जीरो रखना है तो जीरो प्लस जीरो निकल के आएगा, प्लस यहाँ पर अगर अपर लिमिट रखेंगे तो दो का वर्ग हो जाएगा four upon two plus two and minus lower limit रखेंगे तो ये हो जाएगा one upon two plus one, ठीक है। तो यहाँ पर कितना इस प्रकार से ले रहे हैं कि one upon three plus one plus ये बचेगा टू, चार बटे दो दो हो जाएगा, प्लस टू माइनस का वन अपॉन टू माइनस का वन। अब यहाँ पर सिंपली प्लस वन और माइनस वन तो कैंसिल आउट हो रहा है, ये प्लस वन और माइनस वन हम सिंपली कैंसिल आउट कर दिया, ठीक है। ये प्लस वन और माइनस वन, प्लस वन और माइनस वन सिंपली कैंसिल आउट कर दिया। अब दो और दो हो जाएगा ये चार, ठीक है। हम ले रहे हैं फोर प्लस का वन अपॉन थ्री आएगा छः का, छः चौको चौबीस प्लस दो एकम दो माइनस तीन एकम तीन, से बच जाएगा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। ट्वेंटी थ्री अपॉन सिक्स वर्ग इकाई, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर इस तरीके से। और विविध प्रश्नावली के ये जो पांच सवाल थे, पांच उदाहरण बढ़िया सवाल थे, अच्छी तरीके से इनको देख लेना, कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और अगर कहीं पर वीडियो आपको लैग करता हुआ मिले, लैग की प्रॉब्लम अगर आपको महसूस हो तो थोड़ा सा उसको एडजस्ट कर लेना, मतलब वो थोड़ा प्रॉब्लम आ रही है लेकिन देख लेना, समझ लेना किस तरीके से करना है, किस तरीके से नहीं करना है, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। अब विविध प्रश्नावली पर देखेंगे हम, ठीक है। तो इस प्रकार से यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिए ताकि जो भी नया वीडियो आपको मिले उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप अपनी वीडियो लेक्चर के साथ, अपनी क्लास के साथ अपडेटेड बने रहें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और अगर आप लाइव क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, लाइव क्लासेस को अटेंड करना चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप प्ले स्टोर में भी सर्च कर सकते हैं XPclasses, वहाँ से भी आप हमारी एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें। लाइव क्लासेस के साथ साथ वहाँ पर आपको फ्री पीडीएफ, नोट सॉल्यूशन और एक डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप भी प्रोवाइड किया जाता है, ताकि जो भी कुछ आपका डाउट हो, आप अपने डाउट को उस व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू पूछ सकते हैं और अपनी क्यूरी को सॉल्व कर सकते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को जरूर फॉलो करें। फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और ट्विटर के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएंगे। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो उनको आप फॉलो जरूर कर सकते हैं। वहाँ पर हमें मिलेंगे अगली वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।